नमश्कार तेजखबर 24 में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं आजिता रीवा के गुड में एक युवक को चाकू से हमला कर घायल कर दिया गया है यह घटना उस वक्त हुई युवक थाने में रिपोर्ट कर वापस घर को लोट रहा था तभी चार की संख्या में आई आरोपियों ने रास्ता रोप कर उस पर चाकू से हमला कर दिया हमले में घायल युवक को उप्चार के लिए अस्पताल में दाखिल कराया गया है दरसल यह घटना गोड थानक छेत्र की है हमले में घायल युवक ने जानकारी देते हुए बताया कि तमरा निवासी अजीत सिंग से उसका विवात चल रहा है पूर्व में भी युवक और उसके पिता के साथ मारपीट की जा चुकी है घायल युवक का आरोप है कि पूर्व में हुई शिकायत को वापस लेने का दबाव बनाया जा रहा है और पैसो की मांग की जा रही थी घटना से पूर्व उसके पिता से मारपीट की गई और जब रिपोर्ट कर थाने से लोट रहा था तभी चार की संख्या में आई युवकों ने उसका रास्ता रोक लिया और मारपीट करते हुए चाकु से हमला कर घायल कर दिया है फिल्हाल घायल का उपचार संजय गांधी अस्पताल में कराया जा रहा है जिसकी हालत सामान ये बताई गई है तो मेरे को रस्ते में चार-पाँच आदमें तो में तीन चार को पहचानता हूं अजीज सिंग को पहचानता हूं चा ुने मेरे मार दी अपको विवाद किया था विवाद मेरा पिछले था उनका एड़ साल से मेरा भी वाद जाड़ा हुआ था मेरा उंसे पापा भी थे और वो कहरो हुआ यूंक को हम भी भी मारे थे ? आपका पुलिस को द्वारा क्या सौसर मिला पुलिस को द्वारा आज हम पुलिस के रिपोर्ट लिखाने के बाद जब गए तो मेरे साथ वह समय आवा गए इस्पताल अपीता जी गए घर कितने लोग तुमार में रहा हैं पांच आदमी थे सब क्या नाम दूंगा एक कनाम है आजीज सिंग्वा कि जार को नहीं पहचानता हूं को भूण हत्यार गया था हत्यार चाकू था हाथ में धारवाला सामान था नहीं एक वार आण लिए मेरे महारे तुम्हें भाग दिये सा मेरा पैसा भी छोड़ा लिए मोबाइल भी छोड़ा लिए